अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। आज हमारे किचन में बन रहा है जी Mongolian chicken with egg fried rice. तो चलें जी हम चलते हैं अपने Ingredients की तरफ। जो जो चीज़ें हमें चाहिए मैंने मेंशन भी कर दी हैं। इसके टू से थ्री स्टेप्स हैं तो वो मैंने मेंशन भी कर दिया और मैं आपको बता भी देती हूँ। बहुत मज़े की रेसिपी है, मंचूरियन से हटकर है थोड़ा सा। तो चलें जी जो जो चीज़ें हमें चाहिए, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हमने चिकन की Marination करनी है। उसके लिए Chicken boneless ले लेंगे। आप जुलियंस में भी कट कर सकते हैं, मीन्स लंबाई में भी कट कर सकते हैं चिकन को। उसके बाद जी आपने कॉर्नफ्लोर ले लेना है, Blackpepper ले लेना है, Salt ले लेना है, वॉस्टरशायर सॉस और Soy sauce ले लेना है। ये मैंने मतलब आप कह लो वन टीस्पून लिया था Blackpepper और वन tspSalt, और ये टू टू टेबल स्पून मेरे यूज़ हुए थे। Soy sauce मैंने थोड़ा ज़्यादा डाला था जैसे कि आप देख रहे हैं। उसके बाद जी मैंने Soy sauce और वॉस्टरशायर सॉस ऐड करने के बाद, अगर आपके पास वॉस्टरशायर सॉस नहीं है तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। Soy sauce आप थोड़ी क्वांटिटी ज़्यादा कर दीजिएगा। उसके बाद इसमें ड्राई स्पाइसेस सारे ऐड कर दूँगी और कॉर्नफ्लोर ऐड करके उसका एक पेस्ट सा बना लेंगे। उसके अंदर जी चिकन को मैरिनेट करके आपने तकरीबन आधा घंटा या पंद्रह मिनट मैरिनेट करके रख देना ताकि अच्छे से कोटिंग हो जाए। उसके बाद ये सॉस के लिए जो जो चीज़ें हमें चाहिए, शुगर ले लेंगे। मेरे पास Brown sugar नहीं थी, मैंने white sugar यूज़ करी थी, टू टेबल स्पून है ये, ठीक है। आप Brown sugar के भी टू टेबल स्पून या थ्री टेबल स्पून ले लीजिएगा। उसके बाद Salt ले लेंगे, Blackpepper पिंच ऑफ मैंने Red chilli flakes ले लिया था, Ginger garlic paste ले लिया वन टेबल स्पून। उसके बाद जी कॉर्नफ्लोर ले लेंगे सॉस को थिक करने के लिए, Soy sauce ले लेंगे और Hot sauce ले लेंगे। तो चलें जी हम चलते हैं इसकी तैयारी की तरफ। पैन ले लिया था, पैन में Oil डाल लेंगे। Oil डालने के बाद उसमें जिंजर और गार्लिक का पेस्ट ऐड कर लेंगे। वन टेबल स्पून बहुत था, मतलब हाफ टेबल स्पून आप कह लो जिंजर और हाफ टेबल स्पून गार्लिक। आपने इसको सौटे कर लेना अच्छे से, अच्छे से आपने इसको मिक्स कर लेना। मिक्स करने के बाद आपने इसमें सॉसेज ऐड कर देनी है। इसमें कोई केचप वगैरह नहीं ऐड होगी क्योंकि हम इसमें Mongolian Chicken बना रहे हैं, थोड़ा सा टेस्ट इसका डिफरेंट है। तो चलें जब मैं सॉसेज ऐड करती हूँ, इसमें Hot sauce डाल लेंगे और Soy sauce डाल लेंगे। Two tablespoon three tablespoon मैंने Soy sauce का यूज़ किया था, वन टेबल स्पून मैंने Hot sauce यूज़ की थी ताकि इसका टेस्ट अच्छा और बैलेंस रहे। उसके बाद इसमें स्पाइसेस ऐड कर देंगे। Brown sugar ज़्यादा मज़े का टेस्ट देगी बट मेरे पास नहीं थी, मैंने इसी वजह से white sugar ऐड कर दी थी। देन इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखें ये थिक होना शुरू हो गई है। उसके बाद इसमें मैंने एक गिलास भर के पूरा पानी का ऐड कर दिया था ताकि इसका थोड़ा सा मतलब लिक्विड सा सॉस बन जाए। फिर हम इसमें कॉर्नफ्लोर वगैरह डाल के ताकि इसको अच्छे से मिक्स कर सकें। तो इसको मैं पकने के लिए रख दिया था और थोड़ा सा कुक हो गया था, ठीक है। तो चलें जी हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ जिसमें हमने चिकन को फ्राई करना है। आप ज़्यादा Oil में भी फ्राई कर सकते हैं, मैंने बट बहुत कम Oil में फ्राई किया था, बहुत अच्छा फ्राई हो गया था। जो मैरिनेटेड चिकन था उसको आधा घंटा हो गया था। आपने सारा चिकन Oil में डाल लेना है। तो चलें जी अब यहाँ पे Oil मतलब चिकन का कलर जो है ना वाइट होना शुरू हो जाएगा। आप आपने इसका कलर ट्रांसलूसेंट सा कर लेना और ये बहुत अच्छा कुक भी हो जाएगा, टेंडर और जूसी हो जाएगा। ये देखें तो नहीं जी, मज़ेदार सा हमारा चिकन भी रेडी हो चुका है। बहुत अच्छा टेस्ट था इसका, सिर्फ इसमें Blackpepper यूज़ हुआ था। तो चलें जी, हम चलते हैं स्टेप नंबर थ्री की तरफ, जिसमें वेजिटेबल्स में Green onion, Cappsicum और कॉर्नफ्लोर चाहिए हमें सॉस को थिक करने के लिए। आप कॉर्नफ्लोर उतना डाल सकते हैं जितना अगर आप मतलब ज़्यादा पर्सनस के लिए बना रहे हैं तो आप क्वांटिटी सब चीज़ों की डबल कर सकते हैं। उसके बाद जी Green onion का बहुत अच्छा टेस्ट आता है, आपने ये लाजमी डालना है बीच में। उसके बाद जी Cappsicum ले लेंगे, चिकन फ्राई किया हुआ ले लेंगे। उसके बाद जी मैंने पानी डालकर कॉर्नफ्लोर को घोल लिया था अच्छे से, मीन्स मिक्स कर लिया था। उसके बाद जी मैं सॉस के अंदर सारी वेजीज ऐड कर दूँगी, Green onion और Cappsicum ऐड कर दूँगी। उसके बाद इसमें चिकन ऐड कर देंगे। देखिए कितना ज़बरदस्त लुक लग रहा है इसका। उसके बाद जी मैंने सारी कॉर्नफ्लोर को मतलब कॉर्नफ्लोर की पेस्ट ऐड कर दी थी और ये ज़बरदस्त सी माशाल्लाह हमारी सॉस बिल्कुल थिक हो गई है। आप इसको प्लेन राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं, Egg fried rice के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो लें जी, ज़बरदस्त से हमारे हमारी चिकन रेडी हो चुकी है। उसके बाद जी Egg fried rice मेरी आप रेसिपी में मैंने पीछे भी रेसिपी में दिया हुआ है, आप वहाँ पे भी देख सकते हैं, आप इस वीडियो में भी देख सकते हैं। मैं रेसिपी का लिंक भी दे दूँगी, शॉर्ट्स में भी दिया हुआ मैंने। तो चलें जो जो चीज़ें हमें चाहिए, Cabbage ले लेंगे, Cappsicum ले लेंगे, Carrot ले लेंगे, Oil ले लेंगे थोड़ा सा, और पिंच ऑफ Salt ले लेंगे, Blackpepper ले लेंगे और बॉयल किए हुए राइस ले लेंगे। मेरे पास Egg अवेलेबल नहीं था, मैंने Egg नहीं डाला। पैन में Oil डालेंगे, जिस मैंने पैन में राइस बॉयल किए थे मैंने उसी पैन में इनको बना लिया था, ठीक है। Oil में थोड़ा सा इनको सौटे कर लेंगे वेजिटेबल्स को। उसके बाद इसमें Blackpepper डाल देंगे, पिंच ऑफ Salt डाल देंगे। उसके बाद इसमें राइस ऐड करके तो इसमें थोड़ा सा फूड कलर मैं दूध में घोल के डालती हूँ, वो डाल के आप थोड़ा सा इसको हल्का सा तकरीबन फाइव मिनट्स के लिए दम पे रख देंगे, बिल्कुल लो आंच के ऊपर। अगर तो आंच तेज़ है तो आप नीचे तवा वगैरह रख सकते हो। तो ये रही जी हमारी Mongolian Chicken के फाइनल लुक। बहुत यूनिक रेसिपी, आपने ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है। Thanks for watching, don't forget to subscribe my YouTube channel, like share and comment, press the bell icon ताकि आने वाली आपको हर वीडियो मिल सके। अल्लाह हाफिज़ जी, रब राखा।